आज हम बनाएंगे इंडियन चिकन के चाइनीज पोकाड़े इसके लिए हम दे चिकन बोन्रेस लिए हैं जो ऐसे छोटे किटे हुए हैं अब इस पर हम तुभी इसको मेरिनेट करेंगे इसको तुभी सीजनिंग करेंगे ये जिंजर गालिक पेस्ट थोड़ा सी जंजर गालिक पेस्ट इतना सा बहुत जरा सavors जिंजर गालिक पेस्ट हम ने हम एन चिकन मेन जाला है यह और दे ओर है और ग्चया रगन है ओर दॉन нужно सी फ्लेवर अच्छा था ही और दे तुर भूछ्गा शूए सॉया सॉस क्योंकि शॉआ शॉआ की की चनीज है तो चनीज पनी पतीन शॉया सॉया सॉस फ्रेश नीबू का जूस जो अपनी बीज डल रहे हैं इनको हम मैंवली निकाल लेता है चिकिन मसाला सॉल्ट एस्परटेस्ट इसको इसको मिक्स करना है मिक्स करने के बाद यह एग है एक को इसमें डालेंगे ताकि एक सिसकी बाइंडिंग हो अच्छा फ्लेवर आए प्रिस्पी नैसा है अब इसमें कौन फ्लार डालेंगे ताकि अच्छी सी बाइंडिंग हो जाए और कौन फ्लार से इसमें तोड़ा प्रिस्पी फ्लेवर भी आता है यह हमारा रेडी हो गया है बैटर प्लस दी मेरिनेटेट चिकन हमने कड़ाई में ओईल डाला है यह ओईल गरम हो रहा है हो चुका है अलमस्ट ऑईल गरम क्योंकि अब यह सब फ्राइब होगा इंडियन चिकन की चैनीज पोगाड़े तो पोगाड़े फ्राइब होते हैं तब यह देखिए चिकन हमने डाल दिया है कि एक की वज़े से यह इसमें फ्रॉप बुल है या फॉम बुल है वो जादा है बनेगा चिकन को जोने आसे डीप फ्राइब किया है अभी देखिए ब्राउन हो रहा ही है अभी देखिए ब्राउन हो रही है रेगिलर्ली अपर इसको स्टेर करते हैं ताकि यह जनेबा इस व्रॉप देखिए यह एंडेग वजए से बढ़न है अब जाद हम डाने कि अब जादा हम जादा नेकला रहा है यह अब यह अब हम ब्राउन है इन को हम निकाल के प्लीप मिला लाओ है अब यह अब यह अब का रेडी होगया है यह हमारा रेडी है अनियन के साथ प्लस टोमेटो सॉस के साथ अब इसको अगर हम खोली के दिखाएं कर आपको यह देखिए कितना इसली कोग भी हो गया है इसली दन ऊपर जो कोटेंगे हो क्रिस्पी कोटेंग है और यह पांच मिल लगे है पांच मिल भी लगे हमें इसको ब सो प्लीज सब्सक्राइब तो आप चानल लाइक दिस वीडियो और ऐसे और माउट वाकिंग डिशिस के लिए प्लीज हमारे साथ चानल को सब्सक्राइब करें थाइंक यू गुद बाई